मैं आलोग जेटली आपका अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूँ आज हमें इंकम फ्रम ग्रोइंग और मैनुफेक्ट्रिंग और रबर, कॉफी और टी को डिसकस करेंगे इंकम टेक्स रूल जूट्टीन शिक्टीटू, रूल सेवने इंकम फ्रम ग्रोइंग और मैनुफेक्ट्रिंग और रबर, अगर कोई सेल करता है, लेटेक्स, सेनेक्स, एट्सेक्टरा, अप्टेन फ्रम रबर प्लांट्स, ग्रोण बाइद अप्रोइंग, तो उसकी प्रोफित और गेंस फ्रम बिजनेस और प्रोफेशन और रिमेनिंग 65 परसेंट एग्री कल्चर इंकम ट्रीट किया जाएगा और इस एक्जिंट, इलस्ट्रेशन आप जैसा स्क्रीन पर देख रहे हैं, उसमें से आपको और क्लियर हो जाएगा, Mr. C. ने 30 लैक्स का सेल किय है, रवर लेटेक्स फ्रम रवर प्लांट्स ग्रोन बाई हिम, इसमें उनकी जो कॉस्ट ऑफ ग्रोइंग आई वो 10 लैक्स है, और मैनुफेक्ट्रिंग कॉस्ट लेटेक्स की 8 लैक्स, 30 लैक्स में से ये दोनों कॉस्ट माइनस हो गई, तो 12 लैक्स इनकी टोटल प्रोफित आया है, इसका 12 लैक्स का 65 परसेंट, 7.8 लैक्स अग्रिकल्चर इंकम ट्रीट होगा और एक्जम्ट होगा टेक्स से, और बाकी 35 परसेंट ऑफ 12 लैक्स, इस 4.2 लैक्स बिसनेस इंकम, टेक्स से भी होगा, अंडर दे हैट, इंकम फों बिसनेस और प्रो इंकम फों ग्रोइंग अन्मेनुफेक्ट्रिंग ऑफ कॉफी, यहां दो पार्ट से, इंकम डेराइब फ्रॉम्ट व्रॉफी ग्रोंट और दे होगा, इस केस में 25 परसेंट प्रोफित टेक्सेबल होगा, इस बिसनेस इंकम अडर दे हैट, प्रोफित गाइन गेंज इंकम ट्रीट किया जाएगा, एंड इस एक्जेम्ट, और सेकेंड केस जिसमें वो कॉफी क्रो कर रहा है, और क्योर रोस्टेट, ग्रांड़ेट बाइद बाइद सेलर, विद और विद विद बिक्सिंग, चिकोरी और अर अदर फ्लेवरिंग इंक्रेडियंट, उस केस में 40 परस agriculture income and is exempt. Now, rule 8. Income from growing and manufacturing of Tea. This rule applies only in cases where the SAC himself grows tea leaves and manufactured tea in India. धान किये गा, ओर वि कर रहा हिया और मनुक्तुर भी कर रहा है ती. तो फिर भाई 40% profit on sale is taxable as business income under the head profit and gains from business or profession and the balance 60% is agriculture income and is exempt अगर आपको मेरा चैनल परसंद आता है तो प्लीज लाइक करें subscribe करें Thank You